नमस्कार दोस्तों मेरा आज नर्वर है आपके अपने यूटूब चेनल आरके कोचिंग क्लासेस में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं हम लोग जो सिरीज देख रहे थे इंपोर्टन कोश्चन की जो सिरीज देख रहे थे उसी को आज भी कंटिन्यू करने वाले हैं तो प्लीज वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक किजिएगा और आप अगर चेनल पर नए हैं तो सबसे पहले चेनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजी और सब्सक्राइब करने के साथ-साथ साइड में जो बेल आइकन का बटन है उससे भी प् ठीक है बात करते हैं कोश्चन से स्टार्ट करते हैं हम लोग फहला कोश्चन है कि विक्ति के अहारिय अंतरग्रहन का आकलन करने के लिए इनमें से किस विधी का उप्योग किया जाता है 24 घंटे की आहारिस्मृति कच्चे खाद्य पधारतों का भारमापन खाद्य बारंबारता प्रिश्णावली और उप्रोक तश्षभी तो इसमें जो है आलब्द एब और फोर्थ आप्सन जो है आपका राइट हो जाएगा देखिए एक बात तो जरू कहना चाहूंगा कु किजिए कोई ज़रुरत नहीं है कोई जबरदस्ती नहीं है कि आप लाइक करोगे आपके लाइक से हमें कोई भी फायदा नहीं मिलता है सिप आपके लाइक से हमें इतना भर पता चलता है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है इसलिए हम वीडियो कंटिन्यू कर रह लेकिन हम थोड़ा सा लाइक कर देते हैं तो खुशी मिलती है जिससे हम लोग जल्द से आपके लिए वीडियो लेकर आते हैं और आप लोग को क्या लगता है कि आप फ्री में जब आप लोग को सब कुछ मिल रहा है तो एक लाइक करना तो बनता है ना या अगर पसंद आ रह है इस्थानिक महामारी सर्व व्यापी छीट पूठ कुन सा रोग है तो एट्स जो है सर्व व्यापी हम इसे कह सकते हैं पेंडायमिक जो रोग है इसे कह सकते हैं किसे एट्स को ओके तो आपका थार्ड ऑप्शन जो है इसमें राइट हो जाएगा बात करते हैं थार्ड सपीड से लीक चल रही कि अब आप लोग का रिविजन टाइम है तो आप को याद नहीं है उसका स्क्रिनसार्ट ले लिजी यह फिर आपको जो सोटेबल लगे वो आप कर सकते हों, बात करते हैं थार्ड कोश्चन की, कि जब आरन की कमी से पीडित की सोरी गर्भ होजदी होती हैं, तो खालिस्तान की संभावना अधिक होती है, समय से पहले प्रसों की, जन्म के समय अधिक भारवाले सिसु, जन्म की, या फिर समय से पहले प्रसों हो सकता है, समय से पहले, ठीक है, यह होने की ज़्यादा संभावना होती है, बात करते हैं, फूर्थ कोश्चन की, कि गर्भ होजथा से पहले एवं उनके दवरान आयोडीन की कमी होने से नवजात सिस्वों में खालिस्तान हो सकता है, क्रेटिन्ता, वा प्राद्य उप्योग खालिस्तान पर नेर्भर करता है, जेव उपलब्दता, सुरक्षितियों, पीने जो की जल, सुच्छता है, मपसिष्ट निकास, उप्योग तो सभी, तो इसमें आपका उप्योग तो सभी all of the ever, जो है आपसर राइड हो जाएगा, और एक बात कुछ बच्चों को डाउट है कि इस तरह हमारे एक्जाम में जो है कुश्चन आएंगे या नहीं आएंगे, देखिए मैं पहले भी आपको सीरीज स्टाफ करने से पहले बता चुका हूँ, कि ये जो सीरीज हम चला रहे है, इसमें एक तो जनरल स्टडी के आपके जो कुश्चन काते है, दो नंबर के साइंस, दो या तीन नंबर के सांट साफ से पूछी जाती है, तो उसमें इसमें से कुश्चन आएंगे संभावना है, इसके साथ जो ब्सक्राइब हमें इक टॉपिक है competition से, वही बता रहे हूं सिर्फ हीज़न नूटरेशन के, बागी sólo हृने का syllabus कुश्चन आएंगे और कोई नहीं इसमें से दो तीन कुश्चन आने की संभावना है चार-पांच भी कुश्चन आ सकते हैं इसमें से क्योंकि इसमें दो टॉपिक आपके कवर होंगे एक हेल्थ का और एक इंट्रिसन का ठीक है तो मैं आपको बार-बार बताओ रहूं कि इस इसमें से इतने नहीं कि आप यह समझ लूँ कि 100% या 50% जो है इसी में से आएंगे यह छोटी सी सीरीज है जो कंपिटिशन एक्जाम की तियारी करते हैं तो बहुत कुछ पढ़ना पढ़ता है इतने इसमें से अगर सेलेबस में से सब कुछ आ जाता तो फिर क्या बाती इत वाले उनके लिए तो जरूर आएगा यह तो पक्का है कि एनम और नर्सिम वाले जो है इनमें से कोश्चन आपके आएंगे ही आएंगे बस मैं आपको कोश्चन का पेटन बता रहा हूं कि आपको क्या करना है और जनरल स्टेडी के इसमें भी एक दू नंबर आपके पूछ ऄएंगे बाकि जो दूसरे फिल्ड वाले हैं जैसे लेब टेक्किनिसियन वाले हैं या लेव अटेन्डेलेल वाले हैं तो इनके लिए यहां से एक दो नंबर हो सकता है आए या ना भी आई इसका मैं कोई भी कन्फम यह नहीं बता सकता ब्यस्से नर्सिम और एनम व उप्योग पर निर्भर करता है जेव उपलब्दता सुरक्षित यहां पीने यूग के जैल सुच्छता हैं अप्सिष्ट निकास उप्यूग तो सभी तो उप्यूग तो सभी आलाब दाबव जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा सिक्स नंबर का कुश्चन तो केंसल कर दिया गया था सेवन नंबर का कुश्चन है कि टाइफाइड उत्पन करने वाला जीव कौन सा होता है साल्मोनेला टाइफी बेटुलिज्म सेवाल या कवाक तो यह आपको सबको पता है कौन सा होता है साल्मोनेला टाइफी हम जिसे कहत का जिसके कारण टाइफ है होता है एक नमर का कोश्चन है मेरा समसे पीड़िद बच्चे में इन में से कौन सा लाक्षनिक प्रकटन दिखाई नहीं देता है अम लिये मल के साथ पानी जैसे दस्त सामाने से कमतापमान उदर की पतली दिवार से क्रमा कुंचन दिखाई पढ़ना या सामा निक्रत एडिमा तो इसमें हम लोग कहेंगे सामा निक्रत एडिमा फोर्थ होप समझोए इसमें आपका राइट हो जाएगा बात करते हैं नाइन दंबर के कोशन की कि गर्भास्ता के दावरान गर्भस्त सिसु की व्रद्धी को इन में से कौन सा कारक प्रभावित करता है पोशन इस्तिती स्वच्छतायम अप्सिष्ट निकास अनुवान से की उप्यूपत सभी तो इसमें भी आल अप दे एबो जो सानुद और रेविजियूम कर्ण मुल्सोद गल्सुवा ममसल जी से कहेंगे टाइफाइट टिटेनस हैजार्ड टुबर क्लोसी उप्यूपत में से कुई नहीं तो यह आपको जरूर याद रखना है मैंने आपको पहले भी बता जिया कि प्रोटो जोग के कारण कौन-कौन सी बिमारी होती है वायरस के कारण कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौ पोशन इस्तिती त्वचा सोध तो इसमें हो जाएगा पोशन की स्तिती थाड़ न्यूट्रेशन स्टेटस हम कह सकते हैं थाड़ अप्सन जो आपका राइक हो जाएगा के सारी दाल में उपस्तित नामक जीव वीश कलाय खंज लेथीरी रुगनता नामक रोग उत्पन करता ह हैं बीटा गामा अमीनो अमल बीटा अग्जेली अमीनो एलानीन बीटा हाइड्रॉक्जिल प्रोलेल या फिर बीटा अलफा अमीनो अमल तो इसमें हो जाएगा बीटा अग्जेली अमीनो एलानीन हम इसे कहेंगे ठीक है बात करते हैं थाटेन नंबर का कोश्चन है कि एक उग्रहद बोसक तत्व जिसका मुख्यकार उतक व्रद्धी हम रख रखाव हैं वसा कार्भोहडरेट प्रोटीन इन में से कोई नहीं तो प्रोटीन हम इसे कह सकते हैं कि इसका प्रोटीन थी कि थार्ड ओप्सन जो आपका राइट हो जाएगा और फोर्टीन्थ नंबर का प प्रे एम फ्रस्ट ओप्सन जो है आपका राइट हो जाएगा फिप्टीन नंबर का कोशन है करनमुल सौध गलसौः ममज खालिस्तान का संक्रमन है करन पूर्व पेरियूटी ग्रंथी अवीची बूकी है या सम्मेंडिबूल ग्रंथी या सम्लिंगूल ग्रंथी या सब फर्स्ट ऑप्सन जो इश में आपका रैट हो जाuhan ठीख है। बात करते हैं 16 नमडर के कुशन की कि सरीर और किरात्मक, इंदन कारक एवं ग्रामवसा से खालिस्थान प्राप्त होती है। आट किलो केलोरी, नव किलो केलोरी, साथ किलो केलोरी, छे किलो केलोरी। हार संपूरख के रूप में इनमें से किस पोसकत्व का सुझाओ दिया जाना जी ये दूद अंडे की जैदी, डाल, सिट्रस परिवार के फल, मौसम भी संतरा, निबु आदी, फोर्थ आप्सन जो है आपका राइट हो जाएगा टीबर क्लोसिस के उपशार का लग से उच रोग मुक्तिदर सुनिश्चित करना, पुन्रावरत्ती नियूंतम करना, आउसदी प्रती रोध की उत्पत्ती रोखना, उप्योगत सभी तो आल अप्द एबॉज जो है फोर्थ आप्सन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा आल अप्द अब, नैंटीन नमर का कोश्चन क्या है कि बालवाडी, पोशन अहर कारेकरम, भारत सरकार द्वारा वर्ष नोन निस सो सतर में आरब किया गया, एक स्वास्ते दिख भालेवं सिक्षन कारेकरम है, जो खालिस्तान का संपून भोजन पर दान करता है, तीन सो किल कैलोरी, पांसो किलो कैलोरी, 288 किलो कैलोरी, या फिर 400 किलो कैलोरी, तो इसमें हो जाएगा 300 किलो कैलोरी, कितना 300 किलो कैलोरी, बीश्वा कोश्चन है कि गर्वधारन, पूर्वे इंप्रसव, पूर्वे नैदानी, डाइग्रोश्टिक तक्निका देहिं, खालिस्तान पर क इंद्रित हैं तो इसमें आपका हो जाएगा मादा अब्रून गर्भपात की रोक्ताम, जन्व से पहले लिंग पहचान की रोक्ताम, दंपती को व्यापकियों उप्युक्त परामर्थ उप्युक्त तश्चभी तो इसमें भी आपका अलब दव्याव जो हैं तीनों आप्सन जो है इसमें आपके राइट हो जाएंगे, 21 नमबर का कोश्चन है कि स्वस्त सुपोसित वयस्क की उर्जा हो सकता, खालिस्तान के समतुल्य होती है, कुल उर्जावे, आंसिक उर्जावे, अपुर्ण उर्जावे और इनमें से कोई नहीं, तो इसमें हो जाएगा कुल उर इमांदारी से पढ़ रहे हैं, हर वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, लाइक करते हैं, जो भी है वो तो उनकी बात है, लेकिन हाँ, इमांदारी से वीडियो को देखते हैं, वीडियो के लिए वेट करते हैं, ठीक है, और आप लोगों की सपोर्ट की वाज़े से मेर सब्सक्राबर भी बढ़ गए हैं ठीक है तो आप सभी का इसके लिए बहुत-बहुत धनेवाद और आप लोग इमानदारी से वीडियो देखते हैं तो देखो आप लोग अगर देखते हैं डेली व्यूज अगर मेरे वीडियो पर आते हैं तो मुझे भी अच्छा लगता हू मैं आपके लिए कोसिस कर रहा हूं आप लोग को पता है कि मैं डेली फिर भी कोसिस कर रहा हूं कि डेली वीडियो जो है आपको लोग के लिए अपलोड कर दूँ हां कभी कभी हो जाता है एक दो दिन टाइम नहीं मिलता है तो वीडियो जो है डेली हो जाता है फिर भी कोसि अएधा रहती आप प्यार देते हैं नहीं देते हैं फिर भी रते है, फिर भी आप लोगा प्यार रहा ह। कोशिस तो continue हम बनाने की कोशिस करेंगे, टाइम जैसे भी मिलता है, मैं वीडियो बनाने की कोशिस जरूर करता हूं. ठीक है इसमें आपका हो जाएगा आयोडीन हम कह सकते हैं थर्ड ऐडीन थायरेट गरंति से हमने आपको बताया था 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 थायरेट गरंति से आयोडीन का आपका रिलेशन हमने पहले भी आपको यह बता चुके हैं 23 नंबर का कुशन है कि मध्य उपरी बाह की परीधी क्यांधार पर कुपोशन की स्रेनियों में वर्गी करन के लिए इन में से किस मान को गंभेर रूप से कुपोशित की स्रेनी में रखा जाएगा 15.5 से यदि 13.5 से यदि 12.5 से कम या उप्यूक्त में से कोई नहीं तो इसमें हो जाएगा आपका 12.5 से कम आपका ओप्शन थर्ड जो है राइट हो जाएगा 24 नंबर के कोशन की कि गर्भोस्था में इन में से किस समस्चा का अनुभाव नहीं होता है वबकाई का तरलेकत्र होने सिद्पन स्वजन या एडि मा हम चीचे कहेंगे उल्टियां या दातों का स्राणा इसका कोई रिलेशन नहीं होता है दातों का स्राणा का कोई यहाँ पर रिलेशन नहीं होता है ठीक है बात करते हैं 25 नंबर का कुश्चन विटामिन ए रेटिनाल पूर्वन निर्मित विटामिन एक केवल खालिस्तान भोज़िपदार्त में पाय जाता हैं पादप मुल्के जनती मुल्के कवक के जैन में से कोई नहीं तो जनतु मूल एनिमन औ और ओरिजन हम इसे कह सकते हैं ठीक है सेकेंड ऑप्सन जो है इसमें आपका डाइट होगा बात करते हैं 26 की के गर्भोस था के स्वस्थ परिणाम के लिए गर्भोती माताओं को खालिस्तान का संपूर्ण दिया जाना चाहिए आरेन फोलिक कम विटामिन ए विटामिन डी व ग्राम में भार को मिटर में लंबाई के वर्ग से विभाजित करके प्राप्त करते हैं या इसे कैटलेट सुचकांक भी कहते हैं बी एम आई फर्स्ट ऑप्सन जो इसमें आपका राइट होगा 28 नमबर का है कि इन में से कौन सा समू अस्ति भंग और कैलिसियम की कमी के प्र अच्छा स्वास्ते, संपन्नता, मोटापा या स्वास्ते जीवन सेली तो इसमें आपका होगा मोटापा थर्ड ऑप्सन जो है आपका राइट हो जाएगा 30 नमबर का कोशन है कि क्लीनिकल दरिष्टी से विटामिन B12 की कमी के कारण खालिस्तान नामा के स्थित्य उत्पन ह आपका राइट हो जाएगा 31 नमबर का कोशन है कि यहाँ नुसंसा की जाती है कि प्रसों के बाद के आरंबिक 6 महिने महिनों में नवजात सिशू को किवल खालिस्तान जाए बोतल से दूद आहर पिलाया जाए दूद छोड़ाया जाए इस्तनपान कराया जाए या डब डबे का दूद आहर पिलाया जाए तो आपको पता है क्या करना चाहिए इस्तनपान डिस्ट फिलिंग जो है ये जरूरी होती है नौजात सिसू के लिए बात करते हैं 32 नमर का है कोशन की पंच भोज समु योजना खालिस्तान द्वारा यथा निर्दिष्ट पोशक तत्व अंतरग्रहन प्राप्त करने के लिए सुची तयार करने की सुधा देती आर डी ये यूएन युनेस्को उप्युक्त में सभी तो इसमें हो जाएगा आर डी ये फर्स्ट ऑप्शन जो है आपका रहेट हो जाएगा 33 नमबर का कुशन है फास्पूरस खालिस्तान के निर्मान में महतुपून भूमिकानी भाता है अस्तियों और दातों के इस लालरक् है छालिस्तान का कारण बन सकती है किसका करें बन सकती है नियूमोनिया की जिन वद्धीं मैं वर्धी सास्ट लेने में कठनाई उप्युक्त में इस दोनो आपसं नेक राइट हो जाएगे है några गषय की जिन तैम कंलिकेसर आफ नंइं या आपके हार्ट कती में हदैगती में व्रद्ध भी कर सकती हैं और सांस लेने में कठनाई भी हो सकती है 35 नमर का कोशन है कि कोनी है मुखपाक एंगुलर स्टो मटाइटिस जीहां सोद ग्लोसाइटिस और उस्ट विदर्था चेलोसिस खालिस्तान के लक्षन है कैलसियम की कमी राइवोफ्लेविन की कमी विटामिन सी की कमी या विटामिन डी की कमी तो इसमें हो जाएगा राइवोफ्लेविन की कमी सेकन आप्षन जो है आपका राइट हो जाएगा 36 नमबर का question है इन में से कौन एक संचरन सील रोग है मदु में या डिप्थिरिया क्वासियोरकर या मेरा सम्व तो डिप्थिरिया जो है second option डिप्थिरिया जो है संचरन सील रोग है कौन साथ डिप्थिरिया communication diffism कह सकते हैं विटामिन के की कमी का मुख संकेत रक्तसराओं वजन बढ़ना पोलियोई छैरोग टिवर क्लोसीज तो रक्तसराओं जो है ये विटामिन के से आपको पता है न रक्त का ठक का जमने में मदद करता है 38 नमर का कोशन डेंगू की रोक्ताम के लिए उठाए जाने वारे आवस्यक कदम क्या है परिवार नीय स्वच्चतेम अप्सिष्ट निकास मच्छर भगाने वाले उतपादों का उप्योग उचित वस्तरों के माद्यम से सुरक्षा उप्यूक्त सभी तो उप्यूक्त सभी 39 नमर का कोशन है कि ससयो कालिन उर्जा आओ सकता बहुत अधिक होती है क्योंकि यह बहुत खालिस्तान की अवधियों में से एक है त्रीव व्रद्धी दातों के त्रीव निर्मान तेजी से चलने तो त्रीव व्रद्धी हम इसे कह सकते है रैपिट ग्रोथ फर्स्ट आप् बहुति माता के मामले में खालिस्तान के अच्छी संभावना होती है सामाने प्रसोव, सीजेरियन प्रसोव, जैटिल प्रसोव या इन में से कोई नहीं तो इसमें हो जाएगा सामाने प्रसोव नॉर्मल डेलिवरी हम कह सकते हैं 41 नमर का कोश्यन क्या है 41 नमर की परदा और विटामिन के तो गुंगत प्रता जो है विटामिन डी की उपलबदता जो है वो कम करती है घठाती है बत बात करते हैं 42 नमर के कोश्यन की कि जनुवित्रन प्रनाली में वितरित होने वाली मुख्य वस्तुव में सामेल है वस्त्रवसदी गेहुँ चावल सक्क्र मिती क तेल सब्जिया ये उंसल या प्रती रक्षी करन तो इसे हम कह सकते हैं गेहु चावल सक्कर या मिटी का तेल सेकेंड ओप्सन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा 43 नंबर का कोशन है स्वस्थ सुपोसित गर्वती माता सामाले तक खालिस्तान को जन्व देती है भारी सिसू, स्वस्थ सिसू, अलप विक्षित सिसू या उप्युक्त सभी तो इसमें हो जाएगा स्वस्थ सिसू जो है सेकेंड ओप्सन जो है आपका राइट हो जाएगा 44 नमबर का question है MMR vaccine इन में से किस रोग से सुरक्षा देती है खसरा, कर्नमूल, सोद, गलसुआ, रुबेला, उप्युक्त सभी तो उप्युक्त सभी all of the above MMR vaccine आई थिंगे पिछले वीडियो में भी मैं आपको बता चुका हूँ बात करते है 45 नमबर की कि इन में से किसे छोड़कर अन्य विकलप खादे सुरक्षा के निर्धारक है खादे उप्लब्दता, खादे सुगम्मता, खादे उप्योग या फिर खादे विपनन मार्केटिंगम जिसे कहेंगे किसके लिए हैं, तो इस सभी खादे सुरक्षा के निर्धारक है, इन में से किसे छोड़कर सभी खादे सुरक्षा के निर्धारक है, तो देखो मार्केटिंग के अगर बात करें तो इसका खादे सुरक्षा से कोई मतलब नहीं होता है, खादे को सुरक्षित रखना मार्के लेकिन फूड या खाद विपनान या मार्केटिंग जो है इसका नदार ने करते हैं 46 नमबर सर्व व्यापी पेंडेमिक रोग का आर्थेन में से किस्से हैं जब रोग पूरे विश्व में फैल जाएं जब रोग गरीबी रेखा से नेचे रहने वाले जनसमों में फैला हो जब रोग केवल व्रध लोगों में फैला हो जब रोग अधिकासता सहरी जनसंख्या में फैला हो पेंडेमिक रोग क्या हो जाएगा सर्व व्यापी या पेंडेमिक रोग हम उसे कहेंगे जो पूरे विश्व में फेला हो, काँ फेला हो, पूरे विश्व में फेला हो, तुसे हम सर्व वपिया पैंडमिक रूग कहेंगे, फर्स्ट आप्शन जो है आपका इसमें राइट हो जाएगा बत करते हैं 47 नंबर के कोशिचन की गर्वहस्था काली मदुमे के कारण खालिस्तान वाले सिसु का जन्म हो सकता है, जन्म के समय अधिक भार, जन्म के समय सामने भारी उप्यूर्ट सभी, तो यहां पर हो जाएगा कि जन्म के समय अधिक भार, फर्स्ट आप्शन जो है आपक डाइबिडीज के कारण हम कह सकते हैं क्या हो जाएगा जन्म के समय अधिक बाहर होगा बच्चे का बात करते हैं 48 नंबर के कि अलप पोसित पूर्व विध्यालई बच्चों में खालिस्तान होने की संभाव ना दिखोती है प्रोटीन उर्जा कूपोशन उर्जा कूपोशन तो इसमें हो जाएगा उप्यूक तस्वी फोर्थ ओप्सन जो है राइट हो जाएगा 49 नंबर का कूश्चन इसकरवी खालिस्तान की कमी के कारण होता है विटामिन C वच्चा कार्बोहड्रेट विटामिन D तो यह तो सभी को पता है कि इसकरवी जो है विटामिन C की कमी के कारण होता है डि के कारण तो रिकेट सोता है 50 नंबर का कॉश्चन हिपमो फाइल फाईलस इनफ़ूंजा नामक सा है कौन सा हिपमोफाइछ इनफ़ूंजा नाक वगले में आत में हिर्दय में या मासचा में किसमें रहता है नाक वह गले में नोज इंड थ्रोट में रहता है तो फर्स्ट आप्शन जो है आपका इसमें राइट हो जाएगा बात करते हैं 51 के कोश्चन की वानों शरीर में छीन बना दिये गए रोग जनक को प्रविष्ट करने की प्रक्रिया को खालिस्तान कहते हैं प् 4.184 किलो जूल 4.28 किलो जूल 4.148 किलो जूल इन में से कोई नहीं तो हो जाएगा 4.184 किलो जूल फर्स्ट आप्शन जो है आपका राइट हो जाएगा 53 नंबर का कोश्चन है कि हालिया ध्यनों से संकेत मिला है नौजाद सिस्वों के भोजन में एरिक कीडो निक अमल और प्रण्रों फॉस्तान के विशेश रूप से महतुकुल नहें अस्तियों के विकास यकरत के विकास मस्तिस्क मस्तिस्क विकास थर्ड पॉयंट जो है राइट हो जाएगा 54 नमबर का कुशन है किसूर अवस्था में आयोडी नियूनता विकार होने से खालिस्तान हो सकता है किसूर आउट्टू अल्पक्रियता पीएंड परनिसियस अनिमिया इसकर वी तो इसमें आपका जो है किसूर यह फर्स्ट आपशन जो है आपका राइट हो जाएगा किसूर किरम इता है ति उसकरे कमशन के मिलसे करते हैं निवह फिर्सके करें क्नू को पर विडियो छीक करेंगा होका तो पर लाइक किजेगा और विडियो को राजबनेंगे तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस सिरीज को देखने के लिए जो बच्चे सिरीज को रेगुलर जब भी हम अपलोड करते हैं आप लोग देखते हैं आप लोग को प्यार देते हैं आप लोग पसंद करते हैं लाइक करते हैं तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद तहदिल से आप लोगों का सुक्रियादा करते हैं ठीक है ऐसे ही आप लोग वीडियो पर चेनल पर बने रहीएगा हम कोसिस करेंगे जब तक आपके एक्जाम होते हैं तब तक आपके कोई नो कोई शीरीज कोई नो कोई टॉपिक जो है आपके लिए लेकर जरूर आएंगे त